नमस्कार साथियों, फिर से स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। तो बस साथियों, मकान मरम्मत योजना को लेके बहुत बड़ी खबर लेके आए हाँ। वह बीपीएल परिवारों को हरियाणा सरकार अस्सी हज़ार रुपये जो वह देने वाली है। आवास नवीनीकरण योजना है, जिसके तहत बहुत सारे परिवारों ने जो वह पीछे भी फार्म भरा था और जिसका जो वह दोबारा भी प्रोसेस स्टार्ट करने के लिए बोलिया गया है। जिसके अंदर आप साथी ने अगर पहले फार्म भरा था तो किस प्रकार से चेक करा और अभी जो ताज़ा जानकारी आई है उसके अंदर जो है क्या क्या लिख रखा है, आप साथियों ने दिखाई दिया सारी इन्फॉर्मेशन। तो इस प्रकार से देख लीजिए साथियों, भाई बीपीएल परिवारों को मकान मरम्मत के लिए मिलेंगे अस्सी हज़ार रुपये। उपायुक्त जी के द्वारा जो भी बातें कहने का काम कराया गया है तो इसके अंदर लिखा गया है पहले यह जो योजना है वो अनुसूचित जाति एवं पिछड़ा वर्ग कल्याण के लिए निकाली गई थी, डॉक्टर बी आर अंबेडकर नवी आवास नवीनीकरण योजना। इसके तहत जो वह बीपीएल परिवारों को भी मकान मरम्मत के लिए अस्सी हज़ार रुपये दिए जाएंगे। यानी कि जिस परिवार की इनकम है एक पॉइंट अस्सी लाख रुपए है तो वो सभी परिवार जो वह बीपीएल श्रेणी के तहत आवा हैं। तो इन सभी परिवारों को जो भाई वो पैसा जो है देने का काम कराया जाएगा, जिसकी वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगी। इसके अंदर लिखा गया है, हरियाणा सरकार द्वारा इस योजना के अंदर संशोधन के बाद अब यह सभी पात्र बीपीएल परिवारों को उपलब्ध होगी भाई। और डीसी मोहम्मद इमरान रजा ने बताया कि सरकार ने न केवल योजना का लाभार्थी का दायरा बढ़ाया, बल्कि आर्थिक सहायता की राशि भी बढ़ा के अस्सी हज़ार रुपये कर दी भाई। इस योजना के तहत केवल वही पात्र परिवार होंगे जिनका मकान दस वर्ष या उससे अधिक जो वह पुराना है और मरम्मत योग्य स्थिति में है। योजना का लाभ उठाने के लिए आवेदक को हरियाणा का जो है स्थायी निवासी होना चाहिए, ठीक है, और बीपीएल सूची में जो है उसका नाम दर्ज होना चाहिए, यानी कि आपके पास में जो बीपीएल राशन कार्ड है वो बना हुआ होना चाहिए भाई। और इसके तहत जो है कोई भी परिवार है, चाहे कोई जनरल कैटेगरी से हो या अनुसूचित जाति या पिछड़ा वर्ग से हो, सारे सारे इसके अंदर सम्मिलित हो उसका भाई। परिवार आईडी, बीपीएल राशन कार्ड, जाति प्रमाण पत्र, आधार कार्ड, Bank खाता विवरण और मकान के साथ की फोटो, बिजली बिल, हाउस रजिस्ट्री के दस्तावेज अनिवार्य हैं भाई। और आवेदक की प्रक्रिया के तहत आवेदन को हरियाणा की जो ऑफिशियल website है भाई सरल हरियाणा, उसके ऊपर जो है फार्म भी भरा जाओगा और यो जो है डाउनलोड भी कर सको हो। और सत्यापित करवाने के बाद में नज़दीकी सीएससी सेंटर से ऑनलाइन करवाना है। उसके बाद में यह जो फार्म है आपको जमा भी करवाना पड़ा है। एक बार ही आपने जैसे सीएससी सेंटर पर गए, वहाँ पे आपको अपना सारा डॉक्यूमेंट जो स्कैन करके ऑनलाइन करवा दिया। ऑनलाइन के बाद में आपको जो भाई वो अपना जो नज़दीकी अनुसूचित जाति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग है वहाँ पे जमा भी करवाना हुआ है। उपायुक्त ने सभी पात्र परिवारों से अपील करी है कि इस योजना का लाभ उठावें और आवेदन प्रक्रिया में सभी आवश्यक दस्तावेज सही और समय पर जो है जमा करें, जिससे जो है कोई भी परेशानी का सामना ना करना पड़े। ये जिन परिवारों ने अपना फार्म भर लिया भाई वो किस प्रकार से चेक कर पाओगे साइट के ऊपर, उसका भी लिंक आपको दिखा दिया कि यहाँ पे जाके आपको जो है अपना फार्म का स्टेटस पता कर लेना है। तो इस प्रकार से भाई गूगल क्रोम के अंदर आना है, कोई भी जो वह घर बैठे अपना फार्म का स्टेटस चेक कर सके है। जैसे आपने गूगल क्रोम के अंदर लिखा सरल हरियाणा, जैसे लिखने के बाद में आपके सामने इस प्रकार से साइट आ जाएगी। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई दे जाएगा भाई ट्रैक एप्लीकेशन अपील का, इसके ऊपर जो है क्लिक करना है। जैसे इसके ऊपर क्लिक करोगे आपके सामने एक नई साइट Open होगी इस प्रकार से। यहाँ पे आपको जो है अपना सेलेक्ट डिपार्टमेंट करना है, फिर आपको सेलेक्ट अपनी सर्विस करनी है। इसके अंदर आपको क्या सेलेक्ट करना वो मैं आपको दिखा दूँ। जैसे आप इस प्रकार से करोगे यहाँ पे जो है आपके सामने एक Scheme आओगी, नीचे लास्ट में जाके welfare of S C and B C, इसके ऊपर आपको अपना जो है क्लिक करना है। जैसे आपने इसके ऊपर क्लिक किया फिर ये सर्व सेलेक्ट सर्विस आओगा भाई डॉक्टर बी आर अंबेडकर जो नवीनीकरण योजना भाई, इसके ऊपर आपको अपना क्लिक करना है। जैसे आपने इसके ऊपर क्लिक किया फिर यो आपसे आपकी आईडी मांगेगा भाई, जो भी आपने फार्म भरा था उसकी आईडी जो आपको यहाँ पे डाल देनी भाई। वो आईडी डालने के बाद में जैसे आप चेक स्टेटस करोगे आपके सामने आपका जो फार्म भरा था उसका स्टेटस दिखा देगा, वो अप्रूवल होया है या अभी भी जो है पेंडिंग में पड़ा है। तो इस प्रकार से आप साथी जो है अपना अपना जो फार्म चेक कर लीजिए। अभी इनकी वेरिफिकेशन शुरू हो चुकी है जिन परिवारों ने पहले फार्म भरा था, और अब जो हरियाणा सरकार इनको अस्सी अस्सी हज़ार रुपये जो है मकान मरम्मत के देने वाली है एक क्लिक के साथ में। आप साथ लगी यही ताज़ा इन्फॉर्मेशन लेके आया था। आप साथ वीडियो देखे आपका बहुत बहुत धन्यवाद है। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा।